हेलो स्टूडेंट्स, मैं doctor Deepa Kaushik, associate professor history, government girls college Rajgarh. आज BA Part-1 के History के पेपर सेकंड में यूट्यूब लेक्चर में हमारा टॉपिक है फ्रांस की क्रांति। फ्रांस की क्रांति यूरोपीय इतिहास में अत्यंत महत्वपूर्ण है। आज हम इस वीडियो लेक्चर में उसके क्रांति से पूर्व की स्थिति पर चर्चा करेंगे। बाद में अगले लेक्चर्स में हम क्रांति पर प्रकाश डालेंगे। देखिए, यहाँ पर मैंने आपको बताया है कि किसी भी देश में क्रांति अकस्मात अचानक नहीं होती। क्रांति तब होती है जब देश की जनता मौजूदा राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक और धार्मिक व्यवस्था के शोषण और उत्पीड़न से परेशान होकर सहन शक्ति की सामर्थ्य खो बैठती है। तब जन असंतोष उग्र से उग्रतर मतलब बहुत अधिक बढ़ता जाता है और फिर अचानक विस्फोट होता है। फ्रांस की क्रांति भी इसका अपवाद नहीं थी। मतलब कि फ्रांस की क्रांति से पूर्व भी ऐसी बहुत सी स्थितियाँ उत्पन्न हो गई थी जो कि इस क्रांति के लिए, जिन्होंने उस क्रांति के लिए एक आधार तैयार किया। फ्रांस की क्रांति के पूर्व का इतिहास। फ्रांस यूरोप का एक शक्तिशाली देश था और है अभी भी, और संभवतः इंग्लैंड के बाद उसकी गणना की जाती थी। लुई चौदहवें के शासनकाल, जो कि 1643 से 1615 तक रहा, फ्रांस यूरोप में सर्वाधिक शक्तिशाली देश बन गया। उसने युद्धों के माध्यम से फ्रांस की सेनाओं का विस्तार किया, परंतु इन युद्धों ने राज्य की आर्थिक स्थिति को बिगाड़ दिया और उसकी मृत्यु के पश्चात पंद्रहवें लुई ने लगभग 60 वर्षों तक शासन किया। स्वयं अयोग्य होने के साथ-साथ उसके मंत्री भी आलसी और विलासी थे। परिणाम स्वरूप बिगड़ी हुई आर्थिक स्थिति को सुधारने का कोई प्रयास नहीं किया गया। अब कि क्रांति से पूर्व वहाँ का राजा कौन था और उसके द्वारा क्या-क्या कार्य किए गए। लुई सोलहवां, जो कि 1764 से 1792 तक रहा, वो इस पुरातन मतलब राजतंत्रात्मक व्यवस्था का अंतिम शासक था। गद्दी पर बैठते समय उसकी आयु मात्र 20 साल की थी। नैतिकता, सद्भावना व कर्तव्य परायणता का धनी होते हुए भी उसमें इच्छा शक्ति व व्यक्तियों को परखने की योग्यता नहीं थी। प्रारंभिक काल में वह बुद्धिमान राजनीतिज्ञ तुर्गो के प्रभाव में रहा और साथ ही कुछ समय पश्चात जब उसका विवाह हो गया तो उसकी पत्नी जो थी, जो कि ऑस्ट्रिया की राजकुमारी थी, उसके प्रभाव में रहा और ये जो उसका प्रभाव था वो उसके और पुरातन व्यवस्था दोनों के लिए घातक सिद्ध हुआ। लुई सिक्सटीन जो था, उसकी पत्नी का नाम रानी अंतात्वे था। ये ऑस्ट्रिया की राजकुमारी थी। यूरोप की राजनीति में ऑस्ट्रिया फ्रांस का शत्रु था, अतः फ्रांसीसी लोगों को शुरू से ही ये वैवाहिक संबंध पसंद नहीं आए और वे रानी को हमेशा घृणा की दृष्टि से देखते थे। रानी गुणी होने के साथ साथ हटी, अति खर्चीली, घमंडी, अहंकारी और आमोद प्रमोद की शौकीन थी। उसके चारों ओर स्वार्थी व चापलूस लोगों का घेरा बना रहता था। अभी मैंने इस आपको बताया कि जिस समय लुई सिक्सटीन गद्दी पर बैठा, उससे पहले लगातार युद्धों में फंसे रहने के कारण फ्रांस की आर्थिक स्थिति बहुत बिगड़ गई थी। तो ऐसी स्थिति में उस आर्थिक स्थिति को कैसे सबल बनाया जाए, कैसे थोड़ा उसमें सुधार किया जाए, तो राजा ने समय समय पर कुछ वित्त मंत्री नियुक्त किए और उन्होंने राजा को सुझाव दिए। तो सबसे पहले हम यहाँ विचार करते हैं कि राजा ने तुर्गो नामक एक प्रसिद्ध अर्थशास्त्री व राजनीतिज्ञ को अपना सलाहकार बनाया। तुर्गो अपने युग का प्रसिद्ध अर्थशास्त्री और राजनीतिज्ञ था। लुई सोलहवें ने तुर्गो को अपना वित्त मंत्री नियुक्त किया। उसने दो वर्षों तक इस पद पर रहते हुए फ्रांस के उद्योग व व्यापार की उन्नति व फ्रांस में प्रचलित कष्टप्रद करों में कमी करने का प्रयास किया। आर्थिक स्थिति सुधारने हेतु उसने दो उपाय मुख्य रूप से अपनाए। एक तो सरकारी व्यय में कमी की जाए और दूसरा सार्वजनिक धन की वृद्धि की जाए, और उसने ये प्रस्ताव राजा के समक्ष रखे। उसने खाद्य सामग्री पर लागू प्रतिबंध हटाकर व्यावसायिक श्रेणी का अंत कर दिया। कारीगरों व दस्तकारों को नए उद्योग खोलने हेतु प्रोत्साहित किया। तुर्गो ने कौरवी नामक कर को भी समाप्त कर दिया। ये जो कर हुआ करता था उसमें मजदूरों और कृषकों से कार्य कराया जाता था और उसके बदले उन्हें पारिश्रमिक नहीं दिया जाता था। अब इस कार्य के लिए कृषकों को पारिश्रमिक देने की व्यवस्था की गई और इस धन की पूर्ति के लिए कुलीन वर्ग व अन्य भूस्वामी वर्गों पर समान कर लगाए गए। परिणाम स्वरूप समस्त विशेषाधिकार वर्ग उसके विरुद्ध हो गया। उन्होंने रानी को अपने पक्ष में कर लुई पर दबाव डाला। परिणाम स्वरूप तुर्गो को वित्त मंत्री का पद छोड़ने के लिए विवश कर दिया गया।
तीसरा वो इसके बाद तुर्गो के बाद निकर को उन्होंने अपने वित्त मंत्री के रूप में नियुक्त किया। वह एक चालाक बैंकर पर था, परंतु उसमें दूरदर्शिता का अभाव था। निकर ने फ्रांस द्वारा अमरीकी स्वतंत्रता संग्राम में भाव ले भाग लेने का विरोध किया था, लेकिन राजा ने उसकी बात को नहीं माना और लोगों से कर्जा लेकर अमरीकी उपनिवेशों को सहायता पहुंचाई। नेकर ने राज्य के आय व्यय के आंकड़े अपनी रिपोर्ट सहित प्रकाशित करना, करवा दिए। इससे बहुत से दरबारी और कुलीन उसके शत्रु हो गए। निक्कर की रिपोर्ट में दरबारियों को मिलने वाली पेंशनों व भत्तों का भी उल्लेख किया गया था। परिणाम स्वरूप कुलीन वर्ग व रानी के प्रभाव के कारण नेकर को भी राजा को हटाना पड़ा। अब नेकर के बाद राजा ने केलोन की नियुक्ति की। 1789 में केलोन वित्त मंत्री बना। केलोन के वित्त मंत्री बनने के समय सरकारी बजट में लगभग 16 करोड़ 20 लाख फ्रैंक का फ्रैंक का घाटा था। केलोन ने समस्या का समाधान कर्ज लेकर किया। उसने ब्याज की दर को बढ़ा दिया। प्रारंभ में कुछ वर्षों में कर्जा मिला, लेकिन कुछ वर्ष पश्चात कर्जा मिलना भी बंद हो गया। 1786 में सरकारी खजाने के खाली हो जाने पर केलोन ने राजा को तीन वर्गों पर कर लगाने की, तीनों वर्गों पर कर लगाने की सलाह दी, परंतु विशेषाधिकार वर्ग को प्रस्ताव पसंद नहीं आया और केलोन ने इस समय समझदारी दिखाते हुए कि राजा उसे पद से हटाएँ, इससे पूर्व उसने अपने पद से त्याग पत्र दे दिया। स्टेट्स जनरल की मांग। अब केलोन को पद से हटाने के केलोन के पद से हट जाने के बाद लोमनी द बीने को अर्थमंत्री बनाया गया। फ्रांस की आर्थिक दशा को सुधारने हेतु उसने राजा को नए कर लगाने का सुझाव दिया। राजा द्वारा करों को लागू करने की स्वीकृति का पेरिस की पार्लिमा द्वारा घोर विरोध किया गया। वह अपने रजिस्टर में उसे दर्ज करने से इनकार कर दिया। पेरिस की पार्लिमा का कहना था कि करों को लगाने का अधिकार उन्हीं लोगों को है जो कि उन्हें अदा करते हैं, अतः स्टेट्स जनरल का अधिवेशन बुलाया जाना चाहिए। राजा ने पार्लिमा को भंग कर दिया। सदस्यों को उन्होंने बंदी बनाने की योजना बनाई, लेकिन सेना व जनता का समर्थन पार्लिमा को प्राप्त था। समूचा फ्रांस इस समय पेरिस की पार्लिमा का समर्थन कर स्टेट्स जनरल के अधिवेशन की मांग कर रहा था। लुई सोलवा कुछ दिनों तक मांग अस्वीकार करता रहा, लेकिन अंततः राजा को जनता की मांग के आगे झुकना पड़ा और राजा का झुकना इस बात का संकेत था कि निरंकुश शासन का समय निकट भविष्य में ही समाप्त होने वाला है। राजा को स्टेट्स जनरल की मीटिंग बुलानी पड़ी। स्टेट्स जनरल जो था वो फ्रांस की एक पुरानी संस्था थी जिसका प्रथम अधिवेशन 1320 ईस्वी में हुआ था, परंतु 1614 के बाद से क्रांति के पूर्व तक इसका एक भी अधिवेशन नहीं हुआ। इसलिए इसका क्या कार्य है, किस प्रकार अधिवेशन होगा, कैसे मताधिकार का प्रयोग होगा, उसके बारे में राजा जो था उसे जानकारी नहीं थी। इस संस्था का प्रमुख कार्य शासन को परामर्श देना था, ना कि कानून बनाना। इसमें पादरी, कुलीन और सर्वसाधारण के प्रतिनिधि बराबर संख्या में बैठते थे। कुल तीन श्रेणियों के हिसाब से तीन ही मत दिए गए थे। अब इसमें यह होता था कि पादरी वर्ग और कुलीन वर्ग यदि जो कि अधिकांशतः एक समान अपना मत व्यक्त करते थे, यदि वो एक समान अपनी वोटिंग कर देते थे तो सर्वसाधारण के वोट की कोई वैल्यू नहीं रहती थी। दो श्रेणियों की स्वीकृति मिलने पर वह स्टेट जनरल द्वारा स्वीकृत कोई भी जो कानून होता था वो स्टेट जनरल द्वारा स्वीकृत माना जाता था। अधिकांशतः पादरी व कुलीन मतों से सर्वसाधारण परास्त हो जाते थे। लुई सोलहवें ने स्टेट जनरल को बुलाना स्वीकार कर लिया, लेकिन संस्था के संगठन, निर्वाचन व मताधिकार के विषय में उसे कोई जानकारी नहीं थी। इस समय फ्रांस में दो महत्वपूर्ण चर्चाएँ चल रही थीं। पहली कि क्या पहले की भांति तीन श्रेणियों के सदस्यों की संख्या रहेगी और दूसरी कि क्या तीनों श्रेणियों की अलग-अलग बैठकें होंगी और प्रत्येक श्रेणी का एक ही मत होगा। अर्थमंत्री निक्कर, जिसे कि जो कि दोबारा राजा द्वारा नियुक्त कर लिया गया था, निक्कर पादरी व कुलीन वर्ग से कर लेने के पक्ष में था और सर्वसाधारण वर्ग को संतुष्ट करने के उद्देश्य से तीसरी श्रेणी के सदस्यों की संख्या दुगनी करने की राजा की सलाह, राजा को सलाह दी गई। राजा साधारण सदस्यों की संख्या दुगनी करने पर सहमत हो गया, परंतु उनके एक साथ बैठने की बात भविष्य के लिए टाल दी गई। इसी समय लुई सोलहवें ने मतदाताओं को अपनी शिकायतों व सुझावों का एक लेखा तैयार करके अपने क्षेत्र में निर्वाचित प्रतिनिधियों को देने को कहा।
इस प्रकार तैयार किए गए पत्र को फ्रांसीसी भाषा में काहियर अथवा कैहियर कहा जाता है। ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है। ये आपका जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आते हैं या जो शॉर्ट आंसर क्वेश्चन होते हैं, उसमें आपसे पूछा जा सकता है। अंत में 5 मई 1789 को वर्साय में स्टेट जनरल का अधिवेशन बुलाना जाना तय हुआ। अप्रैल मास में स्टेट जनरल के प्रतिनिधियों के निर्वाचन की व्यवस्था की गई। तीन तीनों श्रेणियों ने अलग अलग अपने प्रतिनिधियों का निर्वाचन किया। तीसरी श्रेणी के प्रत्येक व्यक्ति को जिसकी आयु 25 वर्ष की थी और जो प्रत्यक्ष रूप से कर देता था, को मत देने का अधिकार दिया गया। तो इस लेक्चर में हमने ये देखा कि 1789 में जो फ्रांस की क्रांति हुई, उससे पूर्व फ्रांस की आर्थिक राजनीतिक स्थिति कैसी थी और लुई सिक्सटीन जो था वो कैसे उस स्थिति का सामना कर रहा था। अब जो हमारे नेक्स्ट लेक्चर होंगे उसमें हम फ्रांस की क्रांति के कारण, मध्यम वर्ग की क्रांति, इसमें बुद्धिजीवियों का जो योगदान रहा, क्रांति के परिणाम और बहुत सी चीज़ों पर चर्चा करेंगे। लेकिन हमारा ये लेक्चर जो है वो यहीं पर हम समाप्त करते हैं। Thank you.